बिस्तर से इतना प्यार भी मत करना कि मंजिल ख्वाब बनकर रह जाए। जी हाँ, बिस्तर से इतना प्यार भी मत करना कि मंजिल ख्वाब बनकर रह जाए। अगर चाहते हो मनचाही मंजिल पाने की तो फिर हिम्मत भी दिखाओ कुछ कर दिखाने की। तो यही हमारा मोटिवेशन रहना चाहिए कि हमें बिस्तर से उठना है और उठ के क्या करना है और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपना वर्क करते हुए निकालना है, चाहे वो स्टडी कर रहे हैं या चाहे हम कोई भी काम कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम सोने में निकाल दोगे, हमारी बॉडी की हैबिट एक आलसी की तरीके से बनने शुरू हो जाती है। तो यही सोचते हुए आज हम क्लास टेंथ का chapter number one real numbers और उसके N C E R T solutions discussion करेंगे। सबसे पहले उसका कुछ introduction देखते हैं। Student, first and foremost important जो आपकी थ्योरम है वो है EUCLIDS DIVISION LEMMA. तो आपने सेवन्थ क्लास में EUCLIDS DIVISION ALGORITHM पढ़ा था, डिवीजन रूल जिसको हम बोल सकते हैं। सेम उसी तरीके से आप बच्चे क्या करते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं इतना कि समझ नहीं आता उनको। मैं एक क्या है, आपको डिवीजन मान के चलना है सिर्फ, इसको है चाहे कुछ भी हो, हम इसको डिवीजन मान के चलेंगे ट्रिक के तरीके से। चलिए देखिए कहता क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट वो है गिवन पॉजिटिव इंटीजर, दो पॉजिटिव इंटीजर गिवन है आपको ए और B. There exist unique integer, तो एक यूनिक इंटीजर होगा जिसका नाम क्या होगा, Q and are satisfying. वो ऐसे ही सेटिस्फाई करेंगे। सपोज करो दो नंबर है, एक नंबर है टू, एक नंबर है एट, तो एट को कैसे लिख सकते हैं, two into four plus zero. इस तरीके से उसको फैक्टर्स में डिवाइड करके या डिवीजन रूल में डिवाइड करके हम ऐसे लिख सकते हैं। जो बड़ा नंबर होगा वो हमेशा एल एच एस में आएगा, A equal to B Q plus R, ठीक है। B Q plus R, B Q मतलब इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से अगर कंप्लीट फैक्टर है तो रिमाइंडर जीरो होगा और कंप्लीट फैक्टर नहीं है तो रिमाइंडर जीरो नहीं होगा। और एक और बात, ये आर क्या है, रिमाइंडर, और ये जो रिमाइंडर होगा हमेशा जीरो से इक्वल होगा या जीरो से बड़ा होगा या बी से छोटा होगा, क्योंकि आप सबको पता है अगर मैं किसी भी नंबर को टू से डिवाइड कर रहा हूँ तो रिमाइंडर टू से छोटा ही आएगा। किसी भी नंबर को फाइव से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर फाइव से छोटा ही आएगा। तो इसलिए रिमाइंडर जीरो तो हो सकता है, लेकिन जो इससे डिवाइड कर रहे हैं उससे छोटा ही रहेगा, उसके बराबर नहीं हो सकता। तो ये आपको याद रखना है। सपोज करो कि ए मेरे पास है ट्वेल्व और बी मेरे पास है फाइव। अब मैं इसको कैसे लिखूंगा, तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो ट्वेल्व, फाइव को किससे मल्टीप्लाई करें, फाइव इंटू टू, और रिमाइंडर कितना बचेगा हमारा टू, फाइव टू जा ट्वेल्व प्लस रिमाइंडर कितना बच गया टू। तो ए कितना था हमारे यहाँ पे ट्वेल्व, बी कितना था फाइव, क्यू कितना हो जाएगा टू और रिमाइंडर कितना हो जाएगा टू। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, जैसे मैं आपको एक दो डिवीजन रूल समझाना चाहूंगा। तो एक दो डिवीजन रूल मैं आपको कैसे समझाऊंगा, सपोज करो कि मेरे को सारे इंटीजर्स लिखने हैं, a equal to b q plus r, where zero से तो बड़ा होगा लेकिन b से छोटा होगा। मेरे को सारे इंटीजर्स टू के डिवीजन में लिखने हैं कि टू के फैक्टर्स में मैं दुनिया के जितने भी इंटीजर्स हैं उसको कैसे लिख सकता हूँ। तो सपोज करो let a be integers, a को क्या मान लिया हमने, इंटीजर मान लिया, और किसके फैक्टर में लिखने हैं, टू के फैक्टर में लिखने हैं, तो b की वैल्यू क्या मान ली मैंने, टू मान ली। अब आपको ये समझना है कि ये कैसे लिखना है, कंफ्यूज नहीं, शांति बनाए रखिएगा, सबको समझ में आएगा। तो a क्या हो गया, a को मैं लिख सकता हूँ, b की जगह क्या डालूंगा, टू क्यू प्लस are. चलिए अब ये तो समझ में आया, a तो a ही है, a दुनिया के जितने भी इंटीजर हैं, b की जगह क्या डाला, टू, क्योंकि किसके फॉर्म में लिखना है हमें, टू के फॉर्म में लिखना है कि टू के फॉर्म में हम कैसे किसी भी नंबर को लिख सकते हैं। अब आप ये देखिएगा रिमाइंडर b कितना है, टू, तो रिमाइंडर की वैल्यू टू से छोटी होगी और जीरो से बड़ी होगी, तो रिमाइंडर की वैल्यू कितनी हो सकती है मेरी, जीरो और वन। सिर्फ यही दो वैल्यू हो सकती है रिमाइंडर की, क्योंकि टू से डिवाइड कर रहे हैं, ऐसे सोच के चलो टू से डिवाइड कर रहे हैं इस नंबर को, तो रिमाइंडर क्या होगा, जीरो और वन के बीच में होगा। तो मैं दुनिया के सारे नंबर, रिमाइंडर की जगह वैल्यू पहले डाल दो जीरो, तो एक हो गया टू क्यू और एक हो गया टू क्यू प्लस वन। इन दो फॉर्मेट में दुनिया में जितने भी इंटीजर्स हैं वो मैं लिख सकता हूँ। क्यू की वैल्यू वेरी कर सकती है, क्यू की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, माइनस भी हो सकती है, प्लस भी हो सकती है, जिससे मैं दुनिया के सारे इंटीजर्स इस दो फॉर्मूले से मैं लिख सकता हूँ। बस मेरे को क्यू की वैल्यू चेंज करनी है। क्यू की वैल्यू जीरो डालूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, क्यू की वैल्यू वन डालूंगा तो ये टू हो जाएगा, क्यू की वैल्यू टू डालूंगा तो ये थ्री हो जाएगा। इस तरीके से हम डालते रहेंगे और इसको करते रहेंगे। टू क्यू और two q plus one, zero डाला तो जीरो हो गया, फिर टू की वैल्यू यहाँ जीरो डाला तो कितना हो गया वन, फिर टू की वैल्यू वन डाल, क्यू की वैल्यू वन डालेंगे तो टू, फिर यहाँ डालोगे तो थ्री। इस तरीके से आप सारे नंबर लिख सकते हो। ये एक तरीके से डिवीजन रूल ही आपको मान के चलना है। इसको EUCLIDS DIVISION LEMMA और डिवीजन रूल, जो EUCLIDS DIVISION ALGORITHM आपने पढ़ा था, लगभग सेम है कि dividend equal to divisor into quotient plus remainder. Same, ये जो रिमाइंडर रहेगा ये बी से छोटी वैल्यू रहेगी, आपको ऐसे याद रखना है। कुछ क्वेश्चंस करते हैं, अभी सिर्फ आपको ये फॉर्मूला याद रखना है EUCLIDS DIVISION LEMMA में कि a equal to b q plus r, where r is smaller than या r smaller than b and greater than और इक्वल टू जीरो। जीरो से या तो इक्वल भी हो सकता है, बड़ा भी होगा, और b से हमेशा स्मॉलर रहेगा। बस आपको ये याद करना है। धीरे धीरे हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से हमें समझ में आएगा। बस ये याद रखना, जो r की वैल्यू है वो b से हमेशा छोटी रहेगी और जीरो और जीरो के बराबर होगी या उससे बड़ी होगी। ठीक है, इसी तरीके से कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। अब बच्चों एक एग्जांपल डिस्कस करते हैं ताकि आपको ये डिवीजन एल्गोरिथम अच्छे से क्लियर हो और आप किसके क्वेश्चंस बना सको। जैसे कि मैंने एग्जांपल नंबर थ्री लिया है, आप देख सकते हैं show that any positive odd number, दुनिया में जितने भी पॉजिटिव ऑड नंबर्स होंगे is of the form of four q plus one and four q plus three. मतलब इस फॉर्मूले में हम उन्हें बनाना है, फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री में ऑड नंबर को रिप्रेजेंट करना है, where q is some integer, जहां पे क्यू की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, इंटीजर है। तो आप सबको पता है, अब डिवीजन एल्गोरिथम पढ़ा है तो क्वेश्चन उसी पे बेस्ड होगा, तो डायरेक्टली यूज करते हैं यूजिंग EUCLIDS division lemma या EUCLIDS division algorithm. तो यहाँ पे हम लिख लेंगे using solution, using Euclid's division algorithm. तो बच्चों EUCLIDS division algorithm आपको याद हो जानी चाहिए बिल्कुल। क्या है, a equal to b q plus r, ठीक है, where r is equal to जो है स्मॉलर देन और ग्रेटर देन जीरो और लेस देन b, ठीक है। चलिए अब आप कहोगे सर अब क्या करें, तो बच्चों अब क्या करना है, फोर देखो, फोर लेना है, वन और थ्री देखो। तो अगर मैं फोर लेता हूँ, डिवीजन रूल, अगर फोर लेता हूँ तो रिमाइंडर क्या बचेगा, बनेगा जीरो वन टू थ्री। तो फोर लेने से तो फोर आ ही रहा है और वन और थ्री रिमाइंडर में बच ही रहा है। तो आपको ऐसे ना क्वेश्चन को देखना है, आप धीरे धीरे करते जाओगे तो आपको समझ में आता जाएगा। मैं आपको एक एक स्टेप बताता जाऊंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये देखना है फोर है तो बी की वैल्यू, ये बी की वैल्यू यहाँ कितनी ले लेंगे, four. Let b is equal to four. अब बच्चों जब बी फोर ले लिया तो हमारी आर की वैल्यू क्या बनती है, आर की वैल्यू बनेगी जीरो वन टू और थ्री। ये चार वैल्यू बनेगी क्योंकि फोर से छोटा है। तो जब भी आप किसी नंबर को फोर से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर हमेशा चार से छोटा ही आएगा, फोर से स्मॉलर ही आएगा। चलिए अब वैल्यूज डालते हैं इंटीजर। अब बच्चों ये बात याद रखना, एनी पॉजिटिव इंटीजर, ये जो है एनी पॉजिटिव इंटीजर को दिखा रहा है। फोर से किसी भी नंबर को डिवाइड कर लो, रिमाइंडर या तो जीरो वन टू थ्री ही आएगा, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। जिस फॉर्मेट में हम सारे नंबर्स को लिख सकते हैं, सारे इंटीजर्स को लिख सकते हैं। तो आपको भी ये देखना है ए ऑल इंटीजर्स हैं, तो ए को हम क्या लिख सकते हैं, पहला हो गया a equal to four q plus zero, जिसको लिख सकते हैं a equal to four q. चलिए अब बच्चों मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस फोर क्यू को मैं कैसे लिख सकता हूँ, टू इंटू टू क्यू लिख सकता हूँ। अब आप सबको पता है जो भी नंबर अगर टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, क्योंकि ये क्या है, एक इंटीजर है, क्यू एक है, यहाँ पे लिखा है क्यू is some integer, किसी भी इंटीजर को वन टू थ्री फोर को टू से मल्टीप्लाई करो, हमेशा नंबर क्या आएगा, इवन नंबर आएगा। तो ये क्या हो गया भाई, a equal to four q क्या हो गया, एक इवन नंबर हो गया। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, a equal to b cube या four q plus one. Next क्या हो जाएगा हमारा, a equal to four q plus one, क्योंकि रिमाइंडर की वैल्यू डालनी है ना। पहले आपने रिमाइंडर की वैल्यू डाली जीरो तो बन गया ये, फिर आपने इसको डाल दिया, चलो फर्स्ट इक्वेशन दे दो, इसको दे दो सेकंड, फिर आपने रिमाइंडर की वैल्यू डाल दी वन, ऐसी डालोगे टू, ऐसी डालोगे थ्री। फर्स्ट क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि है ईजी, लेकिन होता है ना पहली बार करते हैं तो ईजी करें और सिंपल फॉर्मेट में करें ताकि हमें समझ में आए। चलिए तो फोर क्यू प्लस वन, अब इसको जरा ध्यान से देखिएगा, ए इक्वल टू इसको लिख सकता हूँ two into two q plus one, इस तरीके से लिख सकता हूँ। अब ये क्या है, इवन, और इवन में अगर वन ऐड करें तो वो क्या हो जाता है, ऑड। कभी भी आप इवन नंबर में वन ऐड करके देखो वो हमेशा क्या होगा, ऑड होगा। टू में वन ऐड करो थ्री, फोर में वन ऐड करो फाइव, तो इवन नंबर में वन ऐड करें तो वो क्या हो जाता है, फाइव, ओ सॉरी ऑड हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ऑड हो जाएगा। हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि इवन प्लस वन ऑड होता है, जैसे कि आपको दिख रहा है ये इवन है, ठीक है, और इवन में वन ऐड करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, ऑड बन जाएगा। तो a equal to four q plus one, ये क्या हो गया हमारा, ऑड नंबर हो गया, ये पहले वाला टिक हो गया। चलिए फोर क्यू प्लस वन हमने ऑड प्रूव कर दिया। नेक्स्ट है फोर क्यू प्लस थ्री, तो फोर क्यू प्लस थ्री से पहले जो है four q plus two prove करना पड़ेगा। फोर क्यू प्लस टू क्या होगा भाई, क्योंकि सारे नंबर्स ऑड इस तरीके से प्रूव करने हैं, सारे नंबर चार तरीके से लिखे जाते हैं दुनिया में। फोर का अगर हम फैक्टर ले तो four q, four q plus one, four q plus two, four q plus three. Four q तो even, four q plus one odd, four q plus two अगर आप यहाँ ध्यान से देखिएगा ये इवन हम यहाँ प्रूव कर चुके हैं फोर क्यू, और इवन में इवन ऐड करेंगे तो आंसर कितना आएगा, इवन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं even plus even is equal to even. आप लिखना चाहो भी लिख सकते हो, नहीं चाहो तो भी लिख सक नहीं लिख सकते हो। तो ये क्या हो गया हमारा, इवन हो गया। तो a equal to four q plus two, एक क्या नंबर हो गया, इवन नंबर हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्ड, ये हो गई थी हमारी क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब है फोर्थ, लास्ट वाला, तो लास्ट में लिख सकते हैं equal to four q plus three. चलिए अब इसको कैसे करेंगे बड़े ध्यान से देखिएगा, ठीक है, क्योंकि हमें इवन प्लस वन दिखाना है प्रूफ करके। तो मैं इसको बच्चों ऐसे लिख सकता हूँ two into two q plus two plus one. तो मैंने क्या करा, फोर क्यू को ब्रेक कर दिया two into two q, two point two नहीं है, टू इंटू टू है, ठीक है, और थ्री को ब्रेक कर दिया टू प्लस वन में। अब इसमें से मैं कॉमन ले लेता हूँ, इसमें से टू कॉमन आ जाएगा, ध्यान से देखिएगा two into two q plus two, दोनों में टू है, टू कॉमन ले लिया, तो यहाँ टू कॉमन लिया तो अंदर क्या बच गया, two q plus one, two q plus one बच गया ये वाला, और बाहर का प्लस वन है ही। बड़े ध्यान से स्टेप को देखिएगा, टू यहाँ से कॉमन लिया तो यहाँ से बचा टू क्यू, यहाँ से टू कॉमन लिया तो यहाँ से बचा वन प्लस वन। अब देखिए ये पूरा नंबर क्या हो जाएगा, एक इवन नंबर हो जाएगा क्योंकि एक इंटीजर होगा। इंटीजर को टू से मल्टीप्लाई किया तो इवन हो गया, और इवन प्लस वन क्या होता है, मैं आपको लिख देता हूँ, इवन प्लस वन क्या हो जाएगा हमारा, ऑड हो जाएगा। तो ये नंबर भी क्या हो गया, ऑड। सो ऑल इंटीजर्स, हम ऑड इंटीजर्स जितने भी हैं उसको किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री, क्योंकि ये जितना भी बोर्ड पे है ये सारे दुनिया के इंटीजर्स हो गए फोर के फैक्टर वाले। जब रिमाइंडर की वैल्यू सारी डाल दी, कोई भी ऐसा नंबर डिवाइड करो रिमाइंडर इसी के बीच में आएगा। और हमने चारों सॉल्व कर लिए केसेस, जब रिमाइंडर जीरो भी है, वन भी है, टू भी है, थ्री भी है। जब रिमाइंडर जीरो था तब हमारा इवन आया, जब टू था तब इवन आया, और जब वन है ऑड आया, और जब थ्री है तब भी क्या आया, ऑड। तो मतलब ऑड कब कब होगा, सिर्फ जब फोर क्यू प्लस वन होगा और फोर क्यू प्लस थ्री होगा। और क्वेश्चन करेंगे और अच्छे से समझेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देंगे all odd numbers can be represented, can be represented, आपको दिख नहीं पा रहा होगा तो उसके लिए माफी चाहूंगा, लेकिन यहाँ लिख सकते हैं फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री। हम सारे ऑड नंबर्स को फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री के फॉर्मेट में लिख सकते हैं। ठीक है जी। अब हम करते हैं एक्सरसाइज के कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट हैं। Students exercise one point one का क्वेश्चन नंबर वन है, वो काफ़ी इजी है। हमें EUCLIDS DIVISION LEMMA या एल्गोरिथम से एच सी एफ निकालना है दो नंबर का। आप सबको पता है एच सी एफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो दोनों का सबसे बड़ा फैक्टर कॉमन फैक्टर होगा। तो आपको क्या करना है, बड़ा इजी से मैं जो बोलता जाऊंगा उसको कॉपी करना है। और बच्चों बड़ा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए है, जब भी मैं क्वेश्चन कराता हूँ आप उसको खुद से सॉल्व जरूर कीजिएगा, क्योंकि मेरा टारगेट है सारे के सारे एन सी ई आर टी क्वेश्चन आपको करा देना। एग्जाम्पल्स आप उसको समझने के बाद खुद भी कर सकते हो। तो होता है ना, थोड़ी सी चीज हमें अपने लिए भी रखनी चाहिए। मैं अगर आपको एग्जाम्पल्स और ये दोनों करा दूंगा तो आपके लिए प्रैक्टिस के लिए कुछ बचेगा ही नहीं। और जब सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे, अक्टूबर नवंबर तक मेरा टारगेट होगा नाइन्थ और टेंथ क्लास का पूरा का पूरा मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट कर देना। उसके बाद मैं आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपके बोर्ड के एग्जाम्स के लिए एक्स्ट्रा से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आप लोगों के साथ चैप्टर वाइज डिस्कशन करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दूसरा, हम जिसको जो स्टार्ट करते हैं, हमें क्या करना है, EUCLIDS DIVISION ALGORITHM से एच सी एफ निकालना है। तो आप क्या करोगे, बस मेरी तरीके से स्टेप्स रट लीजिए और बहुत ईजी और स्कोरिंग क्वेश्चन है। देखिए दोनों में से बड़ा नंबर कौन है, जो बड़ा नंबर है उसको लिखिए एल एच एस में। तो हम क्या लिखेंगे सॉल्यूशन में, two twenty five is greater than one thirty five. ठीक है जी। चलिए तो क्या करेंगे, टू ट्वेंटी फाइव, अब आपको ये नहीं पता करना क्या है, लेकिन आप स्टेप वाइज देखोगे तो आपको बहुत आसान लगेगा, is equal to one thirty five. चलिए अब यहाँ लगाइए डिवीजन एल्गोरिथम। तो वन थर्टी फाइव को डिवाइड करना है, ठीक है, टू ट्वेंटी फाइव से, तो या सॉरी टू ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करना है वन थर्टी फाइव से, तो कैसे करेंगे, one thirty five into one और रिमाइंडर कितना बचेगा नाइन्टी। इस तरीके से मैं डिवीजन एल्गोरिथम में इसको लिख सकता हूँ। अब आपको क्या करना है, अब नेक्स्ट स्टेप, ये वाला जो है इसको ले जाइए एल एच एस में, तो ये कितना हो जाएगा वन थर्टी फाइव, और इसको ले आइए आर एच एस में, तो ये कितना हो जाएगा आपका नाइन्टी। आप कहोगे सर ऐसा क्यों कर रहे हो, क्योंकि बच्चों ऐसे ही आंसर आएगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, स्टेप्स याद रखने हैं, बड़ा जो है उसको एल एच एस में लिख देना है, राइट हैंड साइड पे जो छोटे वाला है वन थर्टी फाइव, वहां पे डिवीजन एल्गोरिथम लगा दीजिए, one thirty five into one plus remainder बचेगा नाइन्टी। चलिए अब नाइन्टी को कैसे करें, तो नाइन्टी इंटू वन और रिमाइंडर कितना बचेगा हमारा फोर्टी फाइव। तो अगेन वही स्टेप, जो ये जो नाइन्टी है इसको लिखिए एल एच एस में, फोर्टी फाइव को लिखिए आर एच एस में, तो फोर्टी फाइव इंटू टू करूंगा तो नाइन्टी हो गया, रिमाइंडर कितना आ गया जीरो। जब बच्चों आपका रिमाइंडर जीरो आ जाएगा तो वो वाला फैक्टर, ये जो आपका b, a equal to b cube plus r, ये क्या होगा आपका एच सी एफ होगा। इस तरीके से आपको याद रखना है। So H C F of two twenty five and one thirty five is forty five. ये था आपका यूक्लिड्स डिवीजन मेथड से एच सी एफ निकालना। अगेन बड़े नंबर को एल एच एस में, ये स्टेप्स हैं, ऐसे ही करना है आप लोगों ने, आपकी बुक में भी ऐसे ही गिवन है। तो एल एच एस में और आर एच एस में छोटे को डिवीजन रूल लगा दीजिए, वन से मल्टीप्लाई करेंगे रिमाइंडर बचेगा नाइन्टी, ठीक है। फिर इस वाले को एल एच एस में और जो रिमाइंडर आया था उसको हम क्वोशेंट की तरह ले लेंगे डिवाइड करने के लिए, नाइन्टी प्लस वन रिमाइंडर बचा फोर्टी फाइव। फिर नाइन्टी को इधर ले लेंगे, जो रिमाइंडर आया था फोर्टी फाइव इंटू टू, जब जीरो आ जाएगा वो नंबर आपका क्या होगा, एच सी एफ होगा। सपोज कीजिए मेरे पास अभी है, ये आपका सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में अब बड़ा नंबर कौन सा है, three eight double two zero is greater than one ninety six, ठीक है भाई। चलिए तो three eight double two zero को हमने क्या ले लिया एल एच एस में, और आर एच एस में क्या ले लिया वन नाइन्टी सिक्स। तो आप इसको डिवाइड करके देखिए, डिवाइड करोगे ना तो बच्चों वन नाइन्टी फाइव पे टोटल डिवाइड हो जाएगा ये, तो इंटू वन नाइन्टी फाइव और रिमाइंडर कितना बचेगा जीरो, रिमाइंडर डायरेक्ट जीरो आ गया। तो ये वन नाइन्टी सिक्स खुद में ही एच सी एफ है दोनों का, ठीक है, क्योंकि इसके फैक्टर पे आ रहा है। So H C F of one ninety six and three eight two two zero is one ninety six. इन दोनों का खुद का एच सी एफ ही वन नाइन्टी सिक्स है। तो क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। एक बार फिर से क्या करना है आपको, बड़े नंबर को एल एच एस में लेना है, छोटे को आर एच एस में लेना है, डिवीजन रूल लगा देना है। फिर जो वन थर्टी फाइव जिसको आपने लिया था, अगर जीरो आता है तो आंसर आ गया। वन थर्टी फाइव को एल एच एस में लेना है, रिमाइंडर को आर एच एस में लेना है, फिर डिवीजन रूल लगाना है। फिर जीरो नहीं आ रहा है तो फिर नाइन्टी वाले को एल एच एस में लेना है, फोर्टी फाइव वाले को आर एच एस में लेना है। अगर जीरो आ रहा है तो आंसर है। जब तक जीरो नहीं आ जाता तब तक आपका एच सी एफ नहीं आएगा, ठीक है। तो काफी इजी था, इसको एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आप देखिएगा सेम क्वेश्चन रिपीट हो चुका है जैसा हमने एग्जाम्पल नंबर थ्री में किया था। सेम ऑड नंबर्स को रिप्रेजेंट करना है। पहले हमने किया था फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्मेट में, अब हमने करना है six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस five के फॉर्मेट में। जैसा आप देख सकते हो, show that any positive odd integer is of the form of six q plus one, six q plus three, six q plus five, where q is some integer, जहाँ पे q एक इंटीजर है। तो आपको देख के ही लग रहा होगा a equal to b q plus r आपके दिमाग में चलना चाहिए। तो b की वैल्यू लगातार क्या आ रही है यहाँ पे, सिक्स आ रही है, और रिमाइंडर भी देखो वन से लेके फाइव तक है, तो रिमाइंडर भी सिक्स का ही आ रहा है जो वन से लेके फाइव तक, जीरो से लेके फाइव तक होता है। तो डायरेक्टली पहला स्टेप क्या लिख देंगे, let b is equal to six. तो EUCLIDS DIVISION ALGORITHM में क्या होगा, EUCLIDS DIVISION LEMMA या एल्गोरिथम से आप डायरेक्टली क्या लिख सकते हो, a is equal to six q plus r। ठीक है भाई, अब ये सारे इंटीजर्स हो गए आपके सिक्स क्यू प्लस are के फॉर्मेट में। R क्या हो सकता है आपका, r will be zero, one, two, three, four and five. यहाँ पे देखिए ज्यादा स्टेप्स होंगे क्योंकि इतने एक दो तीन छह हमारे रिमाइंडर की वैल्यू डलेगी। तो फर्स्ट केस सॉल्व करते हैं, केस वन, जब रिमाइंडर कितना होगा हमारा जीरो। मैं थोड़ा स्पीड से करूंगा, स्पेस कम है, आप बड़े इजीली इसको समझ सकते हो क्योंकि अब आपके माइंड में स्टेप्स क्लियर है। तो जब रिमाइंडर जीरो होगा तो वैल्यू डालिए, ये क्या हो जाएगा b q, sorry six q, और सिक्स क्यू को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री इंटू टू क्यू या two into three q, two into three q. और जब ये टू से मल्टीप्लाई हो रहा है कोई भी नंबर, तो मैं डायरेक्टली क्या लिखूं, कोई भी इंटीजर टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये क्या होगा, इवन। तो a equal to six q को क्या लिख सकते हैं हम, इवन लिख सकते हैं बच्चों, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई हो रहा है। डायरेक्टली यहाँ पर मैंने शो करके दिखा दिया। ठीक है, चलिए next case two. Case two में क्या होगा, जब r की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, वन आ जाएगी। ठीक है, जीरो ले लिया, नेक्स्ट वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, वन। तो वन लेंगे तो a क्या हो जाएगा हमारा, सिक्स क्यू प्लस वन। अब इसको जरा ब्रेक करते हैं, तो ब्रेक कैसे करेंगे इसको, सिक्स क्यू को कैसे ब्रेक कर सकते हैं, two into three q plus one. चलिए क्यू थ्री को क्यू को क्या मान लेता हूं मैं, let three q equal to k one. Three q को मान लिया के वन, तो यहाँ पे क्या हो गया, two into k one plus one. K one कोई भी इंटीजर है, ठीक है, क्योंकि क्यू इंटीजर है तो क्यू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वो भी एक इंटीजर आएगा। कोई भी इंटीजर को टू से मल्टीप्लाई किया प्लस वन किया तो टू क्यू प्लस वन, किसी भी टू के फैक्टर में टू से मल्टीप्लाई किया तो ये इवन, और इवन प्लस वन क्या होता है, ऑड। तो ये क्या हो गया हमारा, ऑड हो गया। ठीक है, क्योंकि ये क्या हो गया, टू क्यू प्लस वन की फॉर्मेट में आ गया, और टू क्यू प्लस वन की फॉर्मेट में जो भी नंबर होता है वो क्या होता है, ऑड होता है, क्योंकि टू के फैक्टर से एक ज्यादा है। ठीक है, केस थ्री डिस्कस करते हैं अब हम। केस थ्री, केस थ्री में बच्चों रिमाइंडर कितना हो जाएगा, टू, क्योंकि जीरो ले लिया वन ले लिया, अब रिमाइंडर कितना होगा हमारा, टू। तो रिमाइंडर टू लेंगे तो ए कितना हो जाएगा, six q plus two, six q plus two. अब इस पूरे में से टू कॉमन ले सकते हैं, टू कॉमन लेंगे तो कितना बचेगा अंदर, Three q plus one. अब क्या करें बच्चों, थ्री क्यू प्लस वन को क्या मान लो, के टू मान लो। Let three q plus one is equal to k two, कोई भी इंटीजर के टू मैंने नाम दे दिया, तो ए कितना हो जाएगा, ये टू और इसको क्या माना, के टू। तो बच्चों ये नंबर क्या हो गया हमारा, इवन हो गया, नहीं हो गया? किसी भी इंटीजर को टू से मल्टीप्लाई किया तो इवन हो गया। इसी तरीके से ना आपको सॉल्व करते जाना है, आपको बहुत इजी लगेगा धीरे धीरे आपको ये करते हुए। चलिए case four, case four, case four में रिमाइंडर कितना लेना है हम लोगों ने, थ्री। तो रिमाइंडर थ्री लेंगे तो ए कितना हो जाएगा, six q plus three. Six q plus three को मैं ब्रेक करके कैसे लिख सकता हूँ, six q plus two plus one. आप कहोगे सर टू में क्यों ब्रेक कर रहे हो, क्योंकि बच्चों ऑड प्रूव करना है तो मेरे को टू अलग कॉमन दिखा देना है, वन अलग दिखा देना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से सिक्स क्यू प्लस टू में से इसमें से कॉमन ले लो बच्चों, सिक्स क्यू प्लस टू में से टू कॉमन ले लो, तो सेम हमारा क्या बन जाएगा यहाँ पे, टू कॉमन लेंगे तो three q plus one, two में से कॉमन लिया टू तो वन बचा और प्लस वन अलग से हमारा यहाँ पे बच जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा यहाँ पे थ्री क्यू प्लस वन को हम क्या मान लेते हैं, के टू माना था थ्री क्यू प्लस वन को। ठीक है, तो यहाँ भी थ्री क्यू प्लस वन को क्या मानेंगे हम, k two. Three q plus one को हमने के टू माना था, तो यहाँ भी हम क्या लेंगे, थ्री क्यू प्लस वन को के टू लेंगे, और के टू लेंगे तो वैल्यू डाल देंगे ए की value two k two plus one. और किसी भी फैक्टर को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो इवन, और इवन प्लस वन हमारा क्या हो जाता है, ऑड। तो ये नंबर क्या हो गया हमारा, ऑड हो गया। ऑड वाले को जरा बॉक्स में बना देता हूं ताकि आपको अलग से दिखाई दे। चलिए, और ये दो गए। नेक्स्ट है केस फाइव। देखो स्पेस कम है, थोड़ा सा मैं जल्दी करूंगा। आ, तो रिमाइंडर कितना मानना है केस फाइव में, फोर, क्योंकि वन टू थ्री फोर हो गया। ठीक है, जीरो वन टू थ्री। तो हमारा यहाँ पे लिख देता हूँ a equal to six q plus four, सब में से टू कॉमन ले सकता हूँ, तो टू कॉमन लूंगा तो कितना बचेगा, थ्री क्यू प्लस टू, और थ्री क्यू प्लस टू को क्या मान लेता हूँ, के थ्री मान लेता हूँ। थ्री क्यू प्लस टू को क्या मान लेता हूँ, k three. Let three q plus two equal to k three. तो इसको के थ्री अगर हमने माना है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, a is equal to two into k three, और ये क्या होगा हमारा इवन, क्योंकि किसी भी नंबर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर क्या आएगा हमारा, इवन आएगा। लास्ट क्या है हमारा केस सिक्स। जितना अच्छे से एक्सप्लेन करोगे, जितना प्रैक्टिस करोगे, उतना ही आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। रिमाइंडर कितना लेना है हम लोगों ने, फाइव। तो रिमाइंडर फाइव लेंगे तो ए कितना हो जाएगा, सिक्स क्यू प्लस फाइव, और इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, six q plus four plus one. देखो सिक्स क्यू प्लस फोर यही बन गया, और इवन में वन ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऑड। ऐसे भी आप समझ सकते हो। तो अगर मैं इसमें से टू कॉमन लेता हूँ तो क्या हो जाएगा, three q plus two plus one. Three q plus two को हमने क्या माना था, के थ्री माना था, तो यहाँ लिख दिया two into k three plus one, और ये क्या होगा हमारा, ऑड होगा। तो बच्चों सारे के सारे ऑड नंबर्स को हम किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं? आपने देखा पहला ऑड नंबर कब आया, जब सिक्स क्यू प्लस वन था, तो सिक्स क्यू प्लस वन पे ऑड आया। दूसरा ऑड नंबर कब आया, जब सिक्स क्यू प्लस थ्री था, तो सिक्स क्यू प्लस थ्री पे हमारा ऑड आया। तीसरा ऑड नंबर कब आया, जब सिक्स क्यू प्लस फाइव है, तो सिक्स क्यू प्लस फाइव पे ऑड आया। ये थे सारे नंबर्स दुनिया के हम जिसको भी इस तरीके से लिख सकते थे, रिमाइंडर जीरो से लेके फाइव तक। और हमने देखा जीरो से फाइव तक वन में ऑड आया, थ्री में ऑड आया और फाइव में ऑड आया। तो six q plus one, six q plus three, six q plus five will be odd integers. तो इस तरीके से हम यहाँ पे लिख सकते हैं, so hence proved six q plus one, six q plus three and six q plus five are all odd integers. इनको हम ऑड इंटीजर्स को इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, स्पेस नहीं है, आप लिख सकते हैं we can write six q plus one, six q plus three and six q plus five as a form of odd integers. ठीक है, चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। इसको एक बार बच्चों कॉपी करके अच्छे से सॉल्व करना, ठीक है। यहाँ स्पेस कम होने की वजह से थोड़ा सा मैंने टाइटली क्लोज क्लोज लिख दिया है, आप थोड़ा अच्छे से करिएगा। Students question number three army की परेड के ऊपर है। आप सब छब्बीस जनवरी को परेड देखते होगे, उसमें आप ये सब देखते होगे कितनी अच्छे तरीके से वो एक दूसरे के साथ सीक्वेंस में लगे रहते हैं, सीक्वेंस में चलते हैं। तो उसी तरीके से है, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स उनकी सेम होती हैं। Army contingent of six hundred and sixteen members, total member कितने हैं, six hundred and sixteen members is to march behind and band of thirty two members. आपने देखा होगा आगे वो बैंड वाले होते हैं, ढोल वाले होते हैं और पीछे आर्मी वाले चल रहे होते हैं। तो उनके आगे थर्टी टू मेंबर्स की क्या है, एक बैंड है और दोनों को सेम नंबर ऑफ कॉलम्स में चलना है, दोनों को मिला के। तो मतलब हमें एक तरीके से H C F highest common factor निकालना है कि कितने हाईएस्ट कॉमन फैक्टर में उसको डिवाइड करें कि वो एक रेक्टेंगल का फॉर्म ले सकें डेफिनेटली, कि मतलब नंबर ऑफ कॉलम्स जो है वो बराबर हो। तो उसके लिए क्या करेंगे बच्चों, एच सी एफ निकालेंगे। और एच सी एफ किसका निकालेंगे, दो नंबर्स। यहाँ पे दो नंबर कौन कौन से हैं, सिक्स वन सिक्स और थर्टी टू, ताकि ये पता लग सके कि दोनों में कॉलम्स कैसे इक्वल किए जा सकते हैं। तो आपने क्या करना है, हमें क्या निकालना है सॉल्यूशन में, H C F, H C F of किसका, six one six and thirty two. तो चलिए एक बार और रिवीजन कर लेते हैं उस कंसेप्ट को, जिनको पहले हो सकता है हल्का सा डाउट रह गया हो। तो बड़ा नंबर कौन सा है, सिक्स वन सिक्स। तो यूजिंग EUCLIDS DIVISION LEMMA या एल्गोरिथम जो भी आप बोलना चाहो, तो हम क्या लिखेंगे, six one six is greater than thirty two. तो हम यहाँ क्या लेंगे, सिक्स वन सिक्स लेंगे, इक्वल टू लेंगे थर्टी टू, और थर्टी टू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जरा ध्यान से देखिएगा, थर्टी टू को मल्टीप्लाई करेंगे नाइनटीन से और रिमाइंडर कितना आएगा हमारा एट। अब आपको क्या करना है, इस थर्टी टू को ले लेना है इधर, तो ये एरो डालने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो डाल सकते हो, चाहो तो नहीं डाल सकते हो। थर्टी टू ले लिया इधर और रिमाइंडर कितना था eight, eight into four thirty two plus zero, तो एच सी एफ कितना आ गया बच्चों हमारा इसका एट। सो एच सी एफ कितना आ गया हमारा एट। तो नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी हो जाएंगी, नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी हो जाएंगी हमारी eight, that is our answer. काफी इजी था, आप लोगों ने देखा, बस रिमाइंडर जीरो लाना है और स्टेप्स याद रखिएगा, ये यहाँ पे और रिमाइंडर यहाँ पे। अब हम करते हैं question number four. Students, question number four और क्वेश्चन नंबर फाइव काफी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर फोर में हमें बोल रहा है use Euclid's division lemma to show that square of any positive integer. दुनिया में जितने भी पॉजिटिव इंटीजर होंगे अगर मैं उसका स्क्वायर करता हूँ तो स्क्वायर करने के बाद मेरी जो फॉर्म आएगी वो थ्री एम या थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में आएगी for some integer m. M कोई भी इंटीजर हो सकता है। तो first of all Euclid's division lemma मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा, चलिए, ताकि आपको लगेगा कि कितना ईजी है, कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी। First of all Euclid's division lemma क्या कहता है, a equal to b q plus r. अब आप सब क्या होगे कि सर वैल्यूज क्या ले, a की तो वैल्यू लेनी नहीं होती क्योंकि वो सब इंटीजर्स के लिए है, उसका तो स्क्वायर करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, स्क्वायर की बात कर रहे हैं। बारी आती है b की, ये b क्या लें ताकि रिमाइंडर्स पता चले। तो आप देखिए थ्री और थ्री है और हमें क्या करना है, स्क्वायर। तो ऐसा किसका स्क्वायर करें, टू का स्क्वायर करेंगे तो थ्री आ ही नहीं सकता। आप कहोगे सर यहाँ जीरो है और वन है, टू ले लेते हैं। नहीं, टू का स्क्वायर करो वो थ्री के फॉर्मेट में बनेगा ही नहीं। हाँ, थ्री का स्क्वायर करते हैं, नाइन कॉमन लेके थ्री बन सकता है, तो यहाँ हम क्या लेंगे, थ्री लेंगे क्योंकि टू से थ्री नहीं बनाया जा सकता कॉमन लेके। तो हम क्या करेंगे, let b is equal to three, क्योंकि b में भी zero one two three remainder बचता है। चलिए, तो b equal to three ले लिया तो हमारा रिमाइंडर कितना आया, zero one and two. Directly लिख रहा हूं मैं, आप चाहो तो आप वैसे करके लिख सकते हो कि r is smaller than equal to greater than zero and smaller than b, ठीक है, लेकिन हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। चलिए, तो केस वन, केस वन लेते हैं जब रिमाइंडर कितना होगा हमारा जीरो। तो रिमाइंडर जीरो होगा तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री क्यू आ जाएगी। अब क्या करना है, स्क्वायर करना है, ये तो इंटीजर है, हम क्या बात कर रहे हैं इसके स्क्वायर की, हम सारे इंटीजर्स का स्क्वायर करेंगे। तो हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, ये सब जगह करना है आपको क्योंकि हम सिर्फ स्क्वायर्स की बात कर रहे हैं, ये बात जरूर आपने याद रख लेनी। तो ये कितना हो जाएगा, a square equal to nine q square. इसमें से थ्री कॉमन लूँ तो मैं थ्री कॉमन लेके क्या लिख सकता हूँ इसको, थ्री क्यू स्क्वायर, और थ्री क्यू स्क्वायर को अगर मैं m मान लेता हूँ, लेट थ्री क्यू स्क्वायर भी m या k कुछ भी मान लीजिए क्योंकि हमें m की फॉर्मेट में चाहिए। तो यहाँ से मैं मान लेता हूँ let three q square equal to, चलो k मान के वन मान लो, ठीक है, क्योंकि बाद में सबको हम फिर m लिख देंगे। तो ए स्क्वायर हमारा कितना आ गया, थ्री क्यू स्क्वायर को के वन माना है तो थ्री के वन हो गया, ये हो गया हमारा फर्स्ट, ठीक है जी। चलिए सेकंड केस, रिमाइंडर कितना होगा सेकंड केस में, वन, क्योंकि पहले रिमाइंडर कितना लिया था जीरो, तो सेकंड केस में रिमाइंडर हो गया जीरो, तो ए क्या हो गया हमारा थ्री क्यू प्लस वन। इसका भी क्या कर देते हैं बच्चों, squaring both side. Squaring both side करेंगे तो ए स्क्वायर और यहाँ पे होल का स्क्वायर, आप सबको पता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी डायरेक्ट लगा देता हूं मैं, तो ये कितना हो जाएगा nine q square plus one plus six q, a square plus b square plus two a b. चलिए अब इसे ध्यान से देखिएगा, इसे हमें किस फॉर्मेट में बनाना है, या तो थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के फॉर्मेट में। अब इन दोनों को साथ में लिख लीजिए, a square equal to nine q square plus six q plus one. अब जरा ध्यान से देखिएगा, नाइन क्यू स्क्वायर और सिक्स क्यू में से मैं थ्री कॉमन ले सकता हूँ दोनों में से, यस दोनों में थ्री आता है, तो दोनों में से थ्री कॉमन लेंगे तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री कॉमन लेने के बाद ये बचेगा हमारा थ्री क्यू स्क्वायर और ये बचेगा हमारा टू क्यू और यहाँ आ जाएगा प्लस वन। अब इस पूरे को क्या मान लीजिए, के टू मान लीजिए। क्या मान लीजिए इस पूरे को, के टू मान लीजिए। Let three q square plus two q is equal to k two. तो मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, ए स्क्वायर को a square will be equal to three into k two plus one. तो दूसरा हमारा फॉर्मेट क्या आ गया, ए को ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, three k two plus one. पहला क्या लिख सकते थे, थ्री के वन, दूसरा हो गया three k two plus one. आप देखो थ्री एम और three m plus one same format बन रहा है। केस थ्री, केस थ्री में हमें आर क्या लेना है, टू। ठीक है, चलिए तो ए कितना हो जाएगा, b q plus two, sorry b q नहीं, थ्री क्यू प्लस टू। और क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, क्योंकि सारे नंबर्स के स्क्वायर को डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ क्या कर देंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। बच्चों बड़े ध्यान से समझनी है आपको, ये चीजें काफी इजी है। रिमाइंडर जीरो लिया, स्क्वायर किया, फॉर्मेट में ब्रेक कर दिया। रिमाइंडर वन लिया, स्क्वायर किया, फॉर्मेट में ब्रेक कर दिया। रिमाइंडर टू लिया, स्क्वायर किया, जिस फॉर्मेट में चाहिए उस फॉर्मेट में आंसर ले आएंगे। तो ए स्क्वायर आइडेंटिटी लगाइए, a square plus b square की, ए प्लस बी के होल स्क्वायर की, same nine q square plus two का square four plus two a b, two three जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व क्यू। चलिए नाइन क्यू और सिक्स ट्वेल्व क्यू को एक साथ मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख देता हूँ ट्वेल्व क्यू प्लस फोर। ठीक है, a square plus two a b plus b square, a square plus two a b, two into two four into three q, twelve q और plus b square four q. इन दोनों में से मैं कितना कॉमन ले लेता हूँ, थ्री कॉमन ले लेता हूँ, जो मेरी रिक्वायरमेंट है। थ्री कॉमन लूंगा तो यहाँ three q square plus four q बच जाएगा और प्लस सॉरी इसको भी फोर को भी आपको ब्रेक करना है। फोर को आप कैसे ब्रेक कर दोगे, फोर को ब्रेक कर दोगे आप थ्री प्लस वन की फॉर्मेट में। किसकी फॉर्मेट में, थ्री प्लस वन की फॉर्मेट में। और जब आप उसको थ्री प्लस वन की फॉर्मेट में ब्रेक करोगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, थ्री में से अगर हमने Nine q square plus twelve q plus three plus one, ठीक है। फोर को हमने ब्रेक कर दिया थ्री प्लस वन की फॉर्मेट में। अब आप क्या करोगे, थ्री कॉमन लिया तो इस थ्री में से यहाँ तक आपको थ्री कॉमन लेना है, ये यहाँ पे मिस्टेक हो गई थी, थ्री कॉमन लेना है और प्लस वन हम कर देंगे। इस पूरे को क्या मान लेंगे, के थ्री मान लेंगे, ठीक है। तो let three q square plus four q plus one is equal to k three. बड़े ध्यान से देखना, ए प्लस बी का whole square, a square plus two a b plus b square, b square जो फोर था उसको ब्रेक कर दिया, थ्री प्लस वन में एक स्टेप आगे किया है, ठीक है। इस पूरे में से थ्री कॉमन ले लिया, three q square plus four q plus one और वन अलग से है, इस पूरे को क्या मान लिया, के थ्री। तो ए स्क्वायर को कैसे लिख सकता हूं मैं यहाँ पे, थ्री के थ्री प्लस वन। तो आपने देखा सारे के जो स्क्वायर्स हैं जितने भी नंबर्स के हैं उसको कैसे लिख सकते हैं, three k one, three k two plus one, three k three plus one. तो हम सब नंबर ऑल नंबर्स को कैसे लिख सकते हैं, all numbers can be written in the form of क्या हो गया, थ्री एम, थ्री एम कहाँ से आया, थ्री के से, के की वैल्यू अगर एम मान लेते हैं, और three k two plus one और three k three plus one, इससे हम क्या लिख सकते हैं, थ्री एम प्लस वन। तो आप डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हो, आपको ये शो करके दिखाना पड़ेगा। थ्री के में लिख दिया फॉर्मेट, थ्री के मतलब थ्री एम, के और एम कोई भी नंबर्स हो सकते हैं, ठीक है। Three k two plus one, three m plus one और थ्री के थ्री प्लस वन, वो भी थ्री एम प्लस वन की तरीके से हो जाएगा। बस यहाँ पे आपको फोकस रखना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर कैसे आपको ब्रेक करना है कि थ्री कॉमन आए और प्लस वन अलग रह जाए। तो फोर को हमने थ्री प्लस वन की फॉर्मेट में ब्रेक कर दिया, यहाँ तो जरूरत ही नहीं थी, वन अलग था, तो थ्री यहाँ से यहाँ कॉमन लिया वन, इस पूरे को मान लिया हमने क्या, के थ्री, और के थ्री माना तो वैल्यू डाल दी three k three plus one. इसी तरीके से सेम क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन भी है, आप उसको भी देखिएगा, आपको वो भी काफी इंटरेस्टिंग लगेगा। स्पेस थोड़ी ज्यादा चाहिए होती है, यहाँ पे कम पड़ रही है, इस हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा थोड़ा सा बच्चों। नेक्स्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव। बच्चों question number five same question number four की तरह है, बस स्क्वायर की जगह क्या हो गया है, क्यूब हो गया है। अब आपको यहाँ ध्यान रखना है कि हमें b की वैल्यू क्या लेनी है, कैसे नहीं लेनी है। तो पहले क्वेश्चन को जरा पढ़ते हैं, देखते हैं। Use Euclid's division algorithm to show that cube of any positive integers can be written in the form of nine m, nine m plus one, nine m plus eight. अब आपको क्या होगा सर, आप यहाँ पे क्या लें, b की वैल्यू। चलिए मैं आपको दो मेथड बताता हूँ b की वैल्यू लेने के। हमें क्या करना है, क्यूब लेना है। तो किसका क्यूब नाइन की फॉर्मेट में आ सकता है, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, वहां से नाइन कॉमन लिया जा सकता है ट्वेंटी सेवन में से। टू का क्यूब एट, उसमें से तो कॉमन लिया ही नहीं जा सकता, तो फर्स्ट ऑफ ऑल थ्री आया। दूसरी बात कैसे पता चला हो गया आप, आप देखिए टोटल नंबर कितनी है, एक दो तीन। हमें क्या बात करनी है, show that all positive integers, सारे पॉजिटिव इंटीजर इस तरीके से लिख सकते हैं। तो तीन रिमाइंडर कब बनते हैं, जीरो वन टू। कब, जब r की वैल्यू हम सॉरी b की वैल्यू हम क्या लेते हैं, थ्री, क्योंकि हमें सारे नंबर्स को इस फॉर्मेट में निकाल के दिखाना है कि जितने भी नंबर हैं उसी फॉर्मेट में हम लिख सकते हैं क्यूब को three m sorry nine m nine m plus one और नाइन एम प्लस एट। तो ये हो गए हमारे तीन नंबर्स और रिमाइंडर तीन कब होते हैं, जब b की वैल्यू कितनी लेते हैं, थ्री। तो आप यहाँ से देख सकते हो, चेक कर सकते हो, let b is equal to three. जब आपको सारे नंबर्स प्रूव करने हो तो टोटल गिन लो तीन है, तो b भी कितना ले लो, थ्री ले लो। तो फ्रॉम EUCLIDS DIVISION LEMMA क्या होता है, a is equal to b cube plus r, और b cube plus are की b की जगह क्या ले लेंगे, थ्री, तो रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो वन टू। चलिए सेम पिछले केस की तरह सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो केस वन ले लेते हैं। केस वन में क्या लेंगे, आपको ना समझना जरूरी है। क्या समझना, नाइन एम की जगह नाइन के बने, एम और के कोई भी फैक्टर्स हो सकते हैं, कोई भी इंटीजर्स हो सकते हैं। तो केस वन में रिमाइंडर क्या ले लेते हैं, जीरो। हमें क्या करना है, क्यूब, वो जरूर याद रखिएगा। तो ए कितना हो जाएगा हमारा, थ्री क्यूब प्लस जीरो। अब क्या करना है, क्यूब करना है, तो दोनों तरफ क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे, क्योंकि हमें क्यूब्स निकालने हैं। तो क्यूबिंग बोथ साइड हम लिख देंगे, ठीक है, क्यूबिंग बोथ साइड या उसकी पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, क्यूबिंग लिख देंगे, क्यूबिंग बोथ साइड। तो क्यूबिंग बोथ साइड से क्या हो जाएगा, a cube equal to twenty seven q cube. Twenty seven q cube में से अगर मैं नाइन कॉमन लेता हूं तो क्या बचेगा, थ्री क्यू क्यूब। और थ्री क्यू क्यूब को मैं क्या मान लेता हूं, let three q cube equal to k, ठीक है, कुछ भी मान लीजिए, बाद में उसकी वैल्यू एम पुट कर दीजिएगा, ठीक है। Let three q cube equal to k one, k one मान लिया, तो ए क्यूब कितना हो गया हमारा, नाइन के वन। पहला फैक्टर आ गया हमारा थ्री एम की फॉर्म में, जो क्या हो गया, नाइन के वन की तरीके से हमने लिखा है, इसको लिख दिया हमने फर्स्ट। सेकंड, अब केस टू क्या है हमारा, केस टू में रिमाइंडर कितना लेंगे बच्चों, हम वन लेंगे, तो ए कितना हो जाएगा, थ्री क्यूब प्लस वन। यहां भी क्या कर देंगे, क्यूबिंग बोथ साइड, ठीक है जी, क्यूबिंग बोथ साइड कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ए क्यूब और इसका ए प्लस बी का होल क्यूब, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ आपका डायरेक्ट, आप थोड़ा सा एक स्टेप मेरा बच जाएगा, ठीक है। तो ए प्लस बी का whole cube, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, मेमोराइज जरूर कीजिए कीजिएगा उसको, ठीक है। तो ए क्यूब मतलब twenty seven q cube, b cube मतलब one plus two a square b, a square मतलब नाइन क्यू स्क्वायर और nine q square into two eighteen q square, क्योंकि बी तो क्या है वन ही है, और sorry three a b square होता है, मैंने टू ले लिया था, और three a b square, three a b square, तो कैसे भी कर लीजिए आपको जैसे ठीक लगे, three into a into b square, three into three q नाइन क्यू और थ्री ए बी स्क्वायर, तो हो गया three B square A B होता है, थ्री ए स्क्वायर बी भी होता है, दोनों तरीके से होते हैं। आप फॉर्मूला जरूर याद कीजिएगा, ठीक है। क्या है, ए प्लस बी का whole cube, A cube plus B cube plus three A square B और थ्री ए बी स्क्वायर। मैंने ए बी स्क्वायर पहले लिख दिया, ए स्क्वायर बी बाद में लिख देता हूँ, ट्वेंटी सेवन क्यू स्क्वायर, ठीक है। फॉर्मूला है, कंफ्यूज नहीं होना। थ्री सॉरी ए क्यूब तो twenty seven B cube, A Q cube, B cube one, three B square A, three into B square मतलब वन है तो वही रहेगा, और A three into three Q nine Q, फिर three A square B, three into A square, A square nine Q square, nine Q square into three twenty seven Q square. अब आपने क्या करना है, इस वन को उठा के ले जाइए पीछे, बाकी सबको आगे लिख लीजिए, क्योंकि हमें क्या चाहिए, नाइन एम प्लस वन चाहिए। तो twenty seven Q cube plus nine Q plus twenty seven Q square plus one. अब इन सब में से हम लोग नाइन कॉमन ले लेंगे, ठीक है जी। इन सब में से कितना कॉमन ले लेंगे, नाइन कॉमन ले लेंगे। तो ए क्यूब कितना हो जाएगा, नाइन कॉमन लिया, यहाँ से नाइन कॉमन लिया तो कितना बच गया, थ्री क्यू क्यूब, यहाँ से नाइन कॉमन लिया तो कितना बच गया, प्लस क्यू, यहाँ से नाइन कॉमन लिया तो प्लस क्या बच गया, थ्री क्यू स्क्वायर, और बाहर क्या छोड़ दिया, प्लस वन छोड़ दिया। इस पूरे को क्या मान लीजिए, K two, let three Q square Q plus Q plus three Q square, जैसे भी आप सॉल्व करना चाहो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, इक्वल टू के टू। बस आइडेंटिटी आपको याद होनी चाहिए, आइडेंटिटी में हो सकता है आप थोड़ा कंफ्यूज हुए क्योंकि मैंने तीन चार बार बोल दी, ठीक है, लेकिन उसको आप अपनी तरीके से भी कर सकते हो। तो ए क्यूब कितना हो जाएगा हमारा, nine K two plus one, ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। आप यहाँ देखोगे ये थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में आ गई है। चलिए केस थ्री, अब रिमाइंडर कितना लेना है, टू। चलिए रिमाइंडर टू लेना है तो हमारा ए कितना हो जाएगा, A will be three Q plus two. क्या कर देंगे यहाँ पे, क्यूबिंग बोथ साइड कर देंगे, ठीक है। मैं जितना हो सकता है स्पेस बचाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। क्यूबिंग बोथ साइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ए क्यूब, और यहाँ क्या लिख सकते हैं, थ्री क्यू प्लस टू का क्यूब। जिसको पीछे यहाँ प्रॉब्लम हुई हो वो यहाँ पे देख सकता है, ठीक है। थ्री क्यू प्लस टू का क्यूब। तो चलिए मेरे साथ आइडेंटिटी देखिएगा, ए क्यूब, ए क्यूब मतलब twenty seven Q cube plus B cube मतलब eight plus two A square B, A square मतलब नाइन क्यू स्क्वायर, ठीक है, थ्री ए स्क्वायर भी होता है, तो three A square, three A square मतलब nine Q square into three, twenty seven Q square, और B twenty seven into two fifty four Q square plus fifty four Q square, फिर three A B square, three into A, three into A nine Q plus B square, nine Q into four thirty six, तो थर्टी सिक्स क्यू। चलिए अब हो गया। अब इन पूरे में से नाइन कॉमन लीजिए क्योंकि एट चाहिए, एट को अलग लिख दीजिए उठा के पीछे, तो A cube equal to twenty seven Q cube plus fifty four q plus thirty six q plus eight. इस पूरे में से बच्चों क्या कॉमन ले लेना है आप लोगों को, इस सारे में से हमें नाइन कॉमन लेना है, ठीक है। और नाइन कॉमन लेंगे तो इंटरेस्ट बनाए रखिएगा अपना, नाइन कॉमन लेंगे तो इधर बचेगा three q square plus six q plus four q, sorry twenty, ये यहाँ पे स्क्वायर था, ठीक है, तो यहाँ स्क्वायर आएगा और प्लस एट। इस पूरे को हम क्या मान लेंगे बच्चों, के थ्री। तो लेट कर लेंगे, let three q square plus six q square, ठीक है, सॉरी थ्री क्यू क्यूब आएगा यहाँ पे, थोड़ी थोड़ी मिस्टेक हो रही है, plus four q is equal to क्या मान लेंगे इसको, के थ्री। तो हमारा ए क्यूब कितना हो जाएगा, nine k three plus eight. ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर थ्री। तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं from first second and third we can write cube of all positive integers in the form of nine m, nine m plus one and nine m plus eight. तो यहां से लिखेंगे from equation one, two and three we can write we can write the cube of cube of all positive integers all positive integers in the form of in the form of। अच्छा लगता है जब क्वेश्चन होता है ना तो ये लिख के कि हाँ हमने कर दिया है, तो कैसे लिख सकते हैं, nine m, nine m plus one and nine m plus eight. इस तरीके से हम लिख सकते हैं बच्चों। थोड़ा थोड़ा यहाँ पे क्यूब स्क्वायर में मिस्टेक हुआ होगा, लेकिन फाइनली हम आंसर तक पहुंच चुके हैं। आपको भी देखना है कि थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो जाता है, लेकिन मेन कंसेप्ट क्या है, हमको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। तो हमने क्या किया, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बी की वैल्यू थ्री ली, थ्री क्यों ली, यहाँ पे टोटल कितने थे, थ्री ले, और हमें क्यूब्स निकालने थे, तो रिमाइंडर जीरो पे क्यूब निकाला तो डायरेक्ट बन गया नाइन क्यूब, ठीक है, नाइन के वन जो बन गया, हमने थ्री क्यूब क्यूब को के वन मान लिया था। फिर रिमाइंडर वन पुट किया, क्यूब किया, वो दोनों साइड क्यूबिंग की, उसके बाद इसमें से नाइन कॉमन लिया, लास्ट में क्या बचा वन, तो एक तरीके से nine k two plus one तरीके से बच गया। फिर रिमाइंडर टू लिया, वहां पे भी क्यूबिंग बोथ साइड की, एट को उठा के पीछे रख दिया, सब में से नाइन कॉमन लिया तो वो nine k three plus eight के फॉर्म में बन गया। तो हमारा nine k one, nine k two plus one, nine k three plus eight, जो हमारा nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट की फॉर्म में बन गया। तो ये था आपका एक्सरसाइज वन पॉइंट वन। काफी इजी लगी होगी आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों ने एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझा है। और मेरी बात जरूर सुनिएगा, नींद से जगिए और उठ के प्रैक्टिस कीजिए। स्टार्टिंग में मोटिवेशनल कोट सुनाया था आपको, जो भूल गए हैं फिर से जाके सुनिए, ताकि आपके अंदर एनर्जी बनी रहे और आप अपनी एनर्जी को अच्छी तरीके से यूटिलाइजेशन कर सकें। और जिन्हों को अभी तक ये चीज़ों में डाउट है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी वीडियोस के लिए थम्स अप जरूर करें। Thank you.